NAMASTE DOSTO, आज मैं बताने वाली हूँ आपको सेव की सब्ज़ी, वही जो ढाबों पे मिलती है और बड़ी टेस्टी लगती है, वही सब्ज़ी मैं आपको आज कैसे घर पे बनाते हैं उसकी मैं विधि बताने वाली हूँ। फ्रेंड्स, ये बनाना बहुत ही आसान है। देखिए, यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर मैंने दो चम्मच भर के तेल लिया है। ये तेल सरसों का है, आप कोई दूसरा रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। देखिए, ये चम्मच इतना इतना बड़ा हमें चम्मच लेना है, छोटे टे, टेबल स्पून नहीं लेना है, थोड़ा बड़ा लेना है। इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, तेल तप चुका है। इसके बाद में मैं इसमें एक चम्मच राई डाल दूँगी। राई को हमें अच्छा फूलने देना है। देखिए, इस तरीके से फूल जाएगी सब। इसके बाद में फ्रेंड्स हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा भी हमें ऐसे फूला देना है, अच्छी तरीके से तेल में होनी चाहिए वो। देखिए इस तरीके से इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब देखिए हम आधा चम्मच भर के हींग डालेंगे फ्रेंड्स। हींग बहुत ज़रूरी है सब्ज़ी में, ये इससे टेस्ट अच्छा आता है। और देखिए दो चम्मच भर के मैंने लहसुन एकदम बारीक सा दरदरा कूट लिया है, हम वो डालेंगे। लहसुन भी इतना ही चाहिए फ्रेंड्स। ढाबे में इसी तरह की और होटल्स में भी इसी तरीके की सब्ज़ी बनती है फ्रेंड्स। और देखिए मैंने यहाँ पे दो प्याज ले ली है, उसे भी मैंने बारीक अच्छे तरीके से काट कर लिया है। इसे भी हम अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है फ्रेंड्स। देखिए हमारा हो चुका है। अब फ्रेंड्स इसके अंदर मैं एक चम्मच अदरक डाल दूँगी। इसको मैंने किस लिया है, किसने से हम ग्रेट कर लिया है मैंने। और दो टमाटर मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए अब इसे हम चला लेंगे। इसके बाद में फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा हरा धनिया अभी डालूँगी और कुछ हम बाद में डालेंगे। देखिए अब इसे हम चला लेंगे अच्छी तरीके से। टमाटर अच्छे गल जाने चाहिए। टमाटर गलने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक चम्मच नमक का यूज़ करेंगे। देखिए नमक डाल दिया है मैंने। अभी टमाटर जल्दी गल जाएंगे, हमारी भाजी जल्दी से बन जाएंगी सब्ज़ी। देखिए अब इसे हम चला लेंगे अच्छी तरीके से। इसे पाँच मिनट हम ऐसे होने देंगे फ्रेंड्स। टमाटर देखो गल जाएंगे, देखो गल चुके हैं अच्छी तरीके से। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स, पराठे के साथ और जो मैदे की रोटी होती है उसके साथ सेव की भाजी खाने में बहुत मज़ा आता है। आप भी ज़रूर बनाइएगा, आपको भी पसंद आएगी इस तरीके से। देखिए यहाँ पे मैं एक चम्मच भर के हल्दी डाल रही हूँ। चम्मच मेरी छोटी है फ्रेंड्स, बड़ी चम्मच नहीं है।
देखिए, यहाँ पे मैंने मिर्च डाला है एक चम्मच भर के। आप दो भी, दो चम्मच भी डाल सकते हो, जिसको तीखी लगी ज़्यादा तो तीखा भी हम ऐड कर सकते हैं। इसमें धनिया पाउडर हमें दो बड़ी चम्मच डालनी है फ्रेंड्स। धनिया पाउडर से ही इस सब्ज़ी को टेस्ट आता है ज़्यादा, तो आप दो चम्मच बढ़िया धनिया पाउडर डाल दीजिएगा। अब इसे हम अच्छी तरीके से चला लेंगे, देखिए इस तरीके से। अब फ्रेंड्स आधा नींबू लूँगी मैं और इसमें डाल दूँगी नींबू का रस। इससे स्वाद और बढ़ जाता है फ्रेंड्स इन सब चीज़ों से। और ये थोड़ा सा गुड़ है फ्रेंड्स, ये टेस्ट को बैलेंस करता है, टमाटर और नींबू बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। आप ज़रूर इस तरीके के बना के देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। देखिए हमारी सब्ज़ी का जो मसाला है अच्छी तरीके से भुन चुका है, ये हो चुका है लगभग। देखिए अब फ्रेंड्स हम इसमें पानी डालेंगे। पानी इतना हम डालेंगे कि हमारी जो ग्रेवी है ज़्यादा पतली ना बने और ना ही ज़्यादा गाढ़ी बने, इतना हम पानी ऐड करेंगे। मैंने इसमें लगभग एक कटोरी पानी डाल दिया है। देखिए अब इसे उबाल आने देंगे हम अच्छी तरीके से। थोड़ा और पानी मैंने डाल दिया है। अब इसे हम उबाल आने देंगे। उबाल आने के पहले फ्रेंड्स देखिए, जो ढाबे में है एक छो एक इंग्रेडिएंट्स यूज़ किया जाता है जिसकी वजह से ढाबे का टेस्ट आता है इस शेव को, शेव सब्ज़ी को। वो इंग्रेडिएंट्स है फ्रेंड्स ये कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से पूरा ढाबे वाला टेस्ट आ जाता है, एकदम बढ़िया टेस्ट और स्मेल आता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर डालिएगा। अब इस पर ढक्कन रखकर हम इसे उबलन देंगे। एक पाँच मिनट तक इसमें उबाल आ जाएगा। देखिए उबाल आ चुका है अच्छी तरीके से। देखिए मैंने गैस की फ्लेम एकदम बारीक कर दी है। अब फ्रेंड्स जो मेन इंग्रेडिएंट्स है सेव सब्ज़ी का, वो हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए इसके लिए मैंने एक कटोरी भर के लाल जो सेव होती है वो ली है फ्रेंड्स, इस तरीके की। ये तिक्खी सेव होती है थोड़ी, हमें यही यूज़ करनी है। होटल्स में और ढाबों में यही यूज़ कर होती है। हम दूसरी भी यूज़ कर सकते हैं, जो फीकी वाली आती है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर गाठी सेव भी हम यूज़ कर सकते हैं। भाजी हमारी लगभग बन चुकी है फ्रेंड्स। इसके पहले एक छोटा सा हम काम करेंगे। इसके ऊपर फ्रेंड्स हम तेल का तड़का लगाएंगे लहसुन वाला। देखिए आप, तेल तप चुका है। मैंने एक डेढ़ चम्मच तेल लिया था और एक चम्मच भर के मैंने लहसुन डाल दिया है बारीक कूटा हुआ।
इसे हम अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने देंगे फ्रेंड्स। अब मैंने गैस बंद करने के बाद मैंने मिर्च पाउडर डाली है फ्रेंड्स, एक चम्मच भर के। देखिए, और ये जो छोंका है हमने इस पर भाजी पे लगा दिया है। देखिए इस तरीके से, इससे लहसुन का जो फ्लेवर है ना वो बहुत अच्छा आता है और सब्ज़ी हमारी तीखी जो ढाबा वाली होती है वैसी बन के रेडी हो जाती है। एकदम अच्छे से बन के रेडी हो चुकी है। थिकनेस हमें इतनी ही चाहिए। देखिए अब इसे मैं हरे धनिया से गार्निश कर दूँगी फ्रेंड्स। आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएंगी, आप भी इस तरीके से बना के देखिए, घर में सभी को पसंद आएंगी फ्रेंड्स। देखिए बढ़िया बन के रेडी हो चुकी है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा और मेरे चैनल पे न्यू हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.